अब मुझे अंडे देने हैं, पर कोई सुरक्षित जगह ढूंढनी पड़ेगी जहाँ मेरे अंडों तक कोई भी न पहुँच पाए। मुझे अपने अंदर होने वाले बच्चों की खूब सुरक्षा करनी होगी। टुनटुनी चिड़िया अपने अंडों के लिए सुरक्षित जगह ढूंढती है और उड़ते उड़ते बहुत दूर जंगल में एक जगह उसे एक सुरक्षित पेड़ दिखाई पड़ता है। आहा, कितनी अच्छी और शांत जगह मिली है और ये पेड़ भी कितना सुंदर है। यहाँ मैं अच्छे से अंडे दे पाऊंगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा। टुनटुनी चिड़िया होशियार होने के साथ साथ बहुत मेहनती भी थी। वो अकेले ही बिना किसी की मदद से अपना घोंसला बनाना शुरू कर देती है, क्योंकि उसे किसी पर भी भरोसा नहीं था। वो किसी प्रकार का भी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी, इसलिए खुद ही तिनका तिनका घास और लकड़ियों के जोर से उसने अपना घोंसला तैयार कर लिया। अरे वाह, मेरा सुंदर सा घोंसला बनकर तैयार हो गया। टुनटुनी चिड़िया का सुंदर सा घोंसला बनकर तैयार हो जाता है और फिर वो अंडे देती है। पर कोई था जिसको टुनटुनी चिड़िया के अंडे की भनक लग गई थी। उसी पेड़ के साथ एक दूसरा पेड़ भी था जिसके पीछे शिकारी पक्षी का बड़ा सा घोंसला था। उस घोंसले में खतरनाक चील रहता था।
ये ताजे अंडों की खुशबू कहाँ से आ रही है? कहाँ है अंडे? कहाँ है? अब तो सब्र ही नहीं हो रहा है। ये अंडे की ताजी ताजी खुशबू मुझे पागल बना रही है।
तभी चील की नजर दूसरे पेड़ पर पड़ जाती है। उस पेड़ पर टुनटुनी उसे दिखती है।
मेरे बगल में खाना और मैं इधर उधर ढूंढ रहा हूँ।
चील टुनटुनी के बाहर जाने का इंतजार करता है। वो सोचता है कि जब टुनटुनी बाहर जाएगी तब वो उसके अंडे खा जाएगा। जैसे ही टुनटुनी दाना खाने बाहर गई, बाद में चील अपने घोंसले से बाहर निकलकर सीधा उस पेड़ पर चला जाता है और घोंसले में जाकर सारे अंडे खा गया।
बहुत मजा आया ताजा ताजा अंडे खाके।
जब टुनटुनी दाना खाकर वापस अपने घर आती है और अपने अंडों को नहीं पाती तो वो हैरान हो जाती है। मेरे अंडे कहाँ गए? कौन ले गया? थोड़े दिनों में अंडों से मेरे बच्चे बाहर आ जाते। किसने खाए मेरे अंडे? फिर कुछ दिन बाद दुष्ट चील को बहुत भूख लगी।
हम्म, बहुत भूख लग रही है, क्या करूं? हाँ, ऐसा करता हूँ, उस पेड़ पे जाके उस चिड़िया को खा लेता हूँ और अपनी भूख मिटा लेता हूँ।
जैसे ही चील घोंसले के बाहर निकलकर चिड़िया को खाने जाता है, तभी वो सोचने लगता है,
नहीं नहीं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर मैंने चिड़िया को खा लिया तो मेरी भूख बस एक बार ही मिटेगी, फिर दोबारा क्या खाऊंगा? ऐसे वो अंडे देती रहेगी और मैं अंडे खाता रहूंगा और रोज रोज मुझे ताजे ताजे अंडे खाने को मिलते रहेंगे ना।
ऐसा करता हूँ, थोड़ा इंतज़ार कर लेता हूँ। जैसे ही चिड़िया अंडे देगी, छट से जाके खा लूँगा।
फिर थोड़े दिन बाद टुनटुनी चिड़िया ने फिर से अंडे दिए और खुद दाना चुगने बाहर चली जाती है। चील अपने घोंसले में सो रहा था, तभी उसे अंडों की ताज़ा गंध आने लगी।
हम्म अंडों की सुगंध। इसका मतलब चिड़िया ने अंडे दे दिए हैं। मुझे जाके अंडे खाने हैं।
जैसे ही टुनटुनी चिड़िया दाना चुगने बाहर जाती है कि चील पीछे से जाकर टुनटुनी चिड़िया के सारे अंडे खा लेता है।
हम्म बहुत ही मज़ा आया। बहुत ही स्वादिष्ट अंडे थे।
कौन है जो बार बार मेरे अंडे खा रहा है? हे भगवान, मेरे साथ ऐसा कौन कर रहा है? अब मुझे पता लगाना ही होगा, ऐसा कौन कर रहा है? अगले दिन टुनटुनी ने फिर से अंडे दिए और पता लगाने के लिए खुद चुपके से देखने लगी। आखिर कौन है जो मेरे अंडे खा रहा है? अंडों की गंध सूंघते ही चील फिर से पेड़ पर आ गया। फिर जैसे ही वो अंडे खाने लगा, तभी टुनटुनी बाहर निकली। अच्छा तो तुम हो जो रोज रोज मेरे अंडे खा रहा है, दुष्ट कहीं के। टुनटुनी चील से बहुत लड़ने की कोशिश करती है। वो अंडों को बचाने के लिए अपनी जी जान लगा देती है, लेकिन वो चील से हार जाती है और शिकारी चील एक बार फिर से सारे अंडे खा लेता है। कितने निर्दयी हो तुम, कैसे मेरे अंडे खा गए? तुम्हें तो मैं नहीं छोड़ूँगी।
ओए, मुझसे मुकाबला करेगी? तू मान क्यों नहीं लेती कि तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती हो? कहाँ मैं इतना बलशाली और कहाँ तू कमज़ोर सी चिड़िया। अगर मेरा बस चलता तो मैं अभी के अभी तुझे खा जाता, पर नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगा। अगर मैं तुझे खा गया तो जो रोज तेरे अंडे खाता हूँ, वो कहाँ से खाऊँगा? <laughs> चल, तेरी जान बख्श देता हूँ, पर कल मेरे लिए अच्छे अच्छे अंडे देना, ताकि मैं मज़े से खा सकूँ।
टुनटुनी बहुत दुखी हो जाती है, रोती है और सोचती है, मैं ऐसा क्या करूँ जिससे चील को सबक भी सिखा सकूँ और अपने अंडों को भी बचा सकूँ। फिर एक दिन की बात है, टुनटुनी बहुत परेशान होती है, तभी वहाँ से एक जादुई परी जा रही होती है। क्या हुआ नन्ही चिड़िया, तुम रो क्यों रही हो? बताओ मुझे, शायद मैं तुम्हारी मदद कर पाऊँ। टुनटुनी जादुई परी को अपनी सारी परेशानी बताती है। परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, अब मैं आ गई हूँ। मैं अभी तुम्हारे लिए पक्का घोंसला बना देती हूँ, जो जादुई मिट्टी से बना होगा और बहुत मजबूत होगा। क्या वो घर मुझे शिकारी चील से बचा पाएगा?
हाँ टुनटुनी, वो शिकारी चील जब तुम्हारे घर अंडे खाने आएगा, तब उसे बहुत ज़ोर का करंट लगेगा, जिसके बाद वो दोबारा तुम्हारे घर की ओर नहीं भटकेगा। जादुई परी अपनी जादू से टुनटुनी का घर बड़ा मज़बूत मिट्टी से बनाकर वहाँ से चली जाती है। फिर अगले दिन दुष्ट शिकारी चील को दोबारा भूख लगती है।
आज तो मुझे जल्दी भूख लग गई। कल ही तो मैं उस टुनटुनी के अंडे खाकर आया था। चलो जाकर देखता हूँ कहीं उसने और अंडे दिए हो।
शिकारी पंछी ललचाई निगाहों से उड़ता हुआ टुनटुनी के पेड़ पर पहुँचता है।
ये क्या, एक ही रात में इस चिड़िया ने मुझसे बचने के लिए पक्का मकान बना लिया। अभी इसे मज़ा चखाता हूँ, इसके साथ इसका घर भी तोड़ देता हूँ।
फिर जैसे ही शिकारी चील अपना बड़ा सा पंजा उस मिट्टी के घर पर मारता है, तभी एक जोरदार बिजली का झटका उसे लगता है और वो दूर जाकर गिरता है। तभी वहाँ से शिकारी गिद्ध जा रहे होते हैं। वो सदमरे चील को अपना भोजन बना लेते हैं। इस तरह टुनटुनी चिड़िया को उस शिकारी पंछी से छुटकारा मिल जाता है। अरे वाह, मज़ा आ गया। अब मैं अपने अंडों को सुरक्षित रख पाऊँगी। जादुई परी, आप ना होती तो मेरा क्या होता? आपने मुझे मेरे अंडों को बचाने के लिए मिट्टी का घर बना कर दिया। आपने ही मुझे हिम्मत दी, मुझमें ताकत दी, वरना मैं तो सारी उम्मीद छोड़ बैठी थी। धन्यवाद आपका। टुनटुनी चिड़िया ने फिर से अंडे दिए और कुछ ही दिनों में अपने बच्चों के साथ वो खुशी खुशी रहने लगी।